दोस्तों, कर्नाटका बैंक लिमिटेड ने कल शाम 1 नवंबर 2022 को अपने क्वार्टर टू के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया है। ये इस बैंक का स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर करोड़ में बताए गए हैं except earning per share. Quarter two में इंटरेस्ट अर्न 1771 करोड़ है, जो Q1 में एक हज़ार छः सौ उनतीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये एक हज़ार पाँच सौ चौवन करोड़ था। तो इंटरेस्ट अर्न में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 14% की बढ़त हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ये लगभग 9% बढ़ा है। Q2 में टोटल इनकम 2031 करोड़ है, जो Q1 में ये एक हज़ार सात सौ बासठ करोड़ था और प्रीवियस ईयर Q2 में ये एक हज़ार आठ सौ उनतीस करोड़ था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 11% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 15% बढ़ा है। Q2 में ऑपरेटिंग प्रॉफिट लगभग 578 करोड़ है, जो Q1 में ये 413 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये चार सौ तिरानवे करोड़ था। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 17% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो ये 40% बढ़ा है। Q2 में नेट प्रॉफिट 411 करोड़ तिरसठ लाख है, जो Q1 में 114 करोड़ अठारह लाख था और प्रीवियस ईयर Q2 में 125 करोड़ इकसठ लाख था। पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 228% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये 260% बढ़ा है। Q2 में अर्निंग पर शेयर तेरह रुपये बाईस पैसे है, जो Q1 में तीन रुपये सड़सठ पैसे था और प्रीवियस ईयर Q2 में ये चार रुपये चार पैसे था। EPS में ईयर ऑन ईयर 227% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये 260% बढ़ा है। अब चलिए हम लोग इस बैंक के एनपीए रेशियोज को देखते हैं। क्वार्टर टू में परसेंटेज ऑफ ग्रॉस एनपीए 3.36% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 4.03% था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये 4.52% था। तो ग्रॉस एनपीए में ईयर ऑन ईयर 116 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये 67 बेसिस पॉइंट्स कम हुआ है। Q2 में परसेंटेज ऑफ नेट एनपीए 1.72% है, जो Q1 में 2.16% था और प्रीवियस ईयर Q2 में ये 2.85% था। तो नेट एनपीए में ईयर ऑन ईयर 115 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये 46 बेसिस पॉइंट्स कम हुआ है। तो एसेट क्वालिटी में लगातार सुधार हो रहा है। क्वार्टर टू में नेट इंटरेस्ट इनकम 802 करोड़ तिहत्तर लाख है, जो Q1 में छह सौ सत्तासी करोड़ छप्पन लाख था और प्रीवियस ईयर Q2 में ये छह सौ सैंतीस करोड़ दस लाख था। तो नेट इंटरेस्ट इनकम में ईयर ऑन ईयर 26% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये 16.75% बढ़ा है। तो नेट इंटरेस्ट इनकम में ईयर ऑन ईयर 26% की बढ़त है। क्वार्टर टू में नेट इंटरेस्ट मार्जिन 3.78% है, जो Q1 में 3.33% था और प्रीवियस ईयर Q2 में ये 3.31% था। तो नेट इंटरेस्ट मार्जिन भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़ा है। दोस्तों, कर्नाटका बैंक ने इस क्वार्टर में all time high quarterly net profit generate किया है।
इस बैंक के एडवांसेस और डिपॉजिट्स में भी ग्रोथ हुआ है, एसेट क्वालिटी में भी सुधार हुआ है और नेट इंटरेस्ट मार्जिन में भी ग्रोथ हुआ है। तो मुझे इस बैंक का रिजल्ट बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब देखते हैं कि आज मार्केट ओपन होने के बाद इस रिजल्ट पर कैसे रिएक्ट करता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।